तो गाइस बात कुछ ऐसा है कि हमारे को Instagram पे मैसेज आया था एक भाई का, जिन्होंने कहा कि हमारा एक छोटा सा होटल है, हमने नया ओपन किया है और हम चिकन करी बहुत बढ़िया बनाते हैं, तो क्या आप हमारे होटल पे आके एक बार हमारा रेसिपी का Video बना देंगे। तो गाइस पता है मैंने तो उनको एक बार में हाँ बोल दिया। तो गाइस सबसे अच्छा मेरे को क्या लगा पता है कि कम से कम उनको ऐसा लगा कि मेरे एक Video बना देने से उनका हेल्प हो जाएगा। तो उसी के कारण भाई आज हम आ चुके हैं उनके होटल पे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक नए Video में। तो सबसे पहले जो है हम आपको यहाँ का लोकेशन समझा देते हैं कि हम अभी आए हुए कहाँ पे हैं। तो गाइस यहाँ का जो लोकेशन है ना वो कुछ इस तरह से है। अगर आप बूटी मोड़ की तरफ से आएंगे ना तो आपको जो है BIT मोड़ से 1 किलोमीटर और आगे आना है आपको हाईवे की तरफ, मतलब उरमांझी की तरफ। और इसका एक लैंडमार्क मैं आपको बता देता हूँ। आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे जो है इंडियन ऑयल का पेट्रोल पंप है। तो आप अगर BIT की तरफ से आओगे तो आपको इंडियन ऑयल का पेट्रोल पंप मिलेगा लेफ्ट साइड में। लेफ्ट साइड से आपको थोड़ा सा आगे आना है, मुश्किल से 100-150 मीटर है, और राइट साइड में फिर आपको यहाँ पे ये जो है होटल मिल जाएगा। और आपको जो है यहाँ पे सिटिंग अरेंजमेंट कुछ इस तरह से मिलेगा। बाहर में इनका एक टेबल लगा है जहाँ पे आप बैठ के खाना या चाय कुछ भी ले सकते हो। और अंदर आओगे ना आप तो अंदर में भी आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे बैठने का अरेंजमेंट किया हुआ है। और यहाँ पे जो है इनका ये एरिया है जहाँ पे खाना बनता है। तो गाइस हमारा जो चिकन बनने का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे देखो कढ़ाई को चढ़ा दिया गया। और ये जो चूल्हा है ना देख लो, कोयले के चूल्हे पे बनने वाला आज का जो है हमारा चिकन। और इसमें जो जो भी आइटम पड़ना है ना, मतलब लाइक प्याज और अदरक लहसुन वगैरह, तो वो सब देखो यहाँ पे जो है ना काट के पहले से ही रख लिया गया है। यहाँ पे प्याज है, यहाँ पे लहसुन कूच के रखा हुआ है, और ये है अदरक। यहाँ पे साथ में जो है थोड़ा सूखा मिर्चा भी लिया गया है, हरी मिर्च है और धनिया पत्ता। तो गाइस सबसे पहले जो है कढ़ाई देखो हमारा गर्म हो चुका है और अभी इसमें जाने वाला है सरसों का तेल। हमारा सरसों का तेल जो है काफ़ी अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। अभी इसमें बारी आ गया है वो सारा कटा हुआ आइटम जाने का। तो गाइस सबसे पहले देखो इसमें जो है छौंक मारा गया आपका तेज पत्ते का है। अभी इसमें जाएगा, क्या डाल रहे भैया? अच्छा ओके हाँ डालिए।
लहसुन लहसुन अदरक का पेस्ट।
तो गाइस अभी इसमें क्या है लहसुन कूचा हुआ,
उसका पेस्ट है।
ये है आपका मिर्चा का ना, मिर्ची और अदरक का।
ये अदरक और लहसुन का भी पेस्ट।
ओके लहसुन भी है उसमें, वाह। और अभी इसमें जो है आपका सूखा मिर्चा डाल दिया गया है, हल्का सा थोड़ा सा जो है ना स्पाइस का लेवल हमने ज़्यादा बोला है इनको रखने।
हरा मिर्चा हल्का सा।
ओके तो गाइस देख लो यहाँ पे जो है हरा मिर्च भी चला गया है। तो जनरली क्या होता है कि देखा होगा आप लोगों ने कि मतलब छौंक मारने के बाद प्याज डाला जाता है, बट भैया का प्रोसेस कुछ अलग है, सबका अपना अपना स्टाइल होता है। तो यहाँ पे बाकी पहले सब कुछ डाला जा चुका है, अदरक लहसुन मिर्चा वगैरह। अभी इसको थोड़ा सा भून लेंगे, then फिर जो है इसमें प्याज डाला जाएगा। तो यहाँ पे जो है मिर्चा वगैरह जो अच्छे से भून चुका है, अब बारी आ चुका है इसमें प्याज डालने का कटा हुआ, ये देखो।
तो गाइस यहाँ पे जो है ना चूल्हे के आंच पे एकदम जो है ना लो फ्लेम आप बोल सकते हो, तो लो फ्लेम पे एकदम कुक हो रहा है। धीरे धीरे जो अपना प्याज भी कलर चेंज करना स्टार्ट कर दिया है और बाकी के जो है पाउडर मसाले वो यहाँ पे रखे हुए हैं। तो अभी जब हमारा ये प्याज गोल्डन ब्राउन और थोड़ा सा हो जाएगा ना, तो उसके बाद बाकी के मसाले पड़ेंगे इसमें। तो गाइस अभी जो है हमारे साथ भैया हैं जो इस होटल के ओनर है और भैया ही जो है हमारे को चिकन बना के खिलाने वाले हैं। तो सबसे पहले भैया का नाम जान लेते हैं। क्या नाम है भैया आपका?
मेरा नाम मिकम मुरान है
ओके, और आपके होटल का नाम क्या है?
और मेरा होटल का नाम welcome नाम रखेंगे बोल करके अभी डिमांड में आया है।
अच्छा, तो होटल का नाम रखेंगे आप welcome hotel ना।
जी।
तो भैया आपका जो है ये दुकान कितने बजे से चालू हो जाता है, मतलब कितने बजे से खोलते हैं?
हम दुकान मतलब सुबह मॉर्निंग 6 बजे से, मतलब 5:30 बजे पर स्टार्टिंग यहाँ 6 बजे से कर देते हैं और रात में 8:30 बजे तक खुला रहती हैं।
8:30 बजे। ओके, तो सब सुबह सुबह खोलते हैं तो चाय वगैरह रखते हैं ना?
हाँ जी, चाय वगैरह और जैसे 7 बजे के बाद नाश्ता वगैरह, उसके बाद 10 बजे के बाद चावल, शाम में भी चावल रहता है।
अच्छा, 10 बजे के बाद जो है आपका चावल मिलता है। ओके
जैसे रोटी वगैरह बोलते हैं कोई तो रोटी वगैरह ऑर्डर आने पे बना देते हैं।
ओके। तो गाइस यहाँ पे जो है हमारा प्याज काफ़ी अच्छी तरीके से भुन चुका है, गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है और अभी बारी आ चला है इसमें चिकन डालने का, है ना भैया?
जी।
तो गाइस यहाँ पे चिकन को डालने के बाद चिकन को अच्छे से जो है मसालों में मिक्स कर दिया गया, भून लिया गया। अब इसमें बारी है नमक डालने का। अभी क्या करेंगे, इसको ढाकेंगे कि ऐसे रहेगा?
नहीं, ढकने से ज़्यादा पक जाता है, खुला ही पकेगा।
अच्छा, तो अभी खुला ही पकाएंगे ना। ओके, तो यहाँ पे जो है हमारा चिकन कच्चे प्याज वगैरह जो हमने डाले थे ना उसके साथ काफ़ी अच्छे से भुन गए यहाँ पे। और अभी बारी आ गया है इसमें मसाला डालने का, जो पाउडर मसाला है हमारे पास, जीरा और गोलकी का पाउडर, ठीक है। और उसके बाद क्या जा रहा है भैया?
उसके बाद हल्दी पाउडर,
तो ये देखो गाइस, ये गया आपका हल्दी का पाउडर।
मतलब मिक्स मसाला,
हाँ, तो गाइस हल्दी के बाद जो है अपना मिक्स का मसाला जा रहा है, ये है अपना मिक्स मसाला।
गरम मसाला
ओके, तो ये गाइज आपका गरम मसाला है और ये गरम मसाला पाउडर आपका MDH का गरम मसाला पाउडर यूज किया गया है इसमें। और लास्ट में जाने वाला है अपना मिर्च का पाउडर।
और यह मिर्च मसाला,
बहुत बढ़िया।
कश्मीरी मिर्च।
ओके, तो देखो गाइज यहाँ पे जो है मसाला वगैरह काफ़ी अच्छे से अभी भुना जा रहा है और खड़े मिर्चों का यूज़ किया गया ना, वो जो है इसको एक अलग सा फ्लेवर देगा, जो कि हल्का स्पाइसी भी रहेगा और थोड़ा सोनापन भी।
और अब जो है इसमें ना करीबन 10 मिनट तक ऐसे ही थोड़ा थोड़ा पानी दे के भूंजा जाएगा, पानी सूखेगा फिर थोड़ा पानी दे के भूंजा जाएगा, ताकि जो है मसाला अच्छे से पक जाए और उसका सारा फ्लेवर जो है ना चिकन के अंदर समा जाए। तो गाइस यहाँ पे देख लो चिकन जो है काफ़ी टाइम से, मतलब कि करीबन समझ लो कि 10 मिनट हो ही चला है ऑलमोस्ट, पानी दे के जो है पकाया जा रहा था। और अभी कलर बहुत चीज़ मतलब पूरा कलर चेंज हो चुका है, मसाला भी जो है काफ़ी गाढ़ा सा दिख रहा है। अब इसमें डालने वाला है, क्या डाल रहे भैया ये?
MDH मसाला
ओके, MDH का अभी इसमें मीट का मसाला जाने वाला है। तो गाइस ये जो था ना हमारा, ये था फाइनल इंग्रेडिएंट जो कि मीट का मसाला। मीट का मसाला पड़ चुका है, चिकन भी हमारा जो है ऑलमोस्ट पक ही चुका है आप बोल सकते हैं। बस 2 मिनट यहाँ पे और रहेगा और मीट मसाला डालते के साथ ही जो है खुशबू भी आना शुरू हो गया मसालों का। तो भैया आप जो है यहाँ पे चिकन तो खुद भी बनाते हैं और ऑर्डर पे भी बना देते हैं क्या?
जी, ऑर्डर पे बनाते हैं और बना के रखा हुआ भी रहता है, जैसे कोई आते हैं तो।
अच्छा
जैसे हम लोग 100 रुपये में 1 केजी में 100 रुपये लेते हैं।
अच्छा, मतलब 1 किलो चिकन अगर आपको कोई ला के दे तो आप बना के रेडी करके देंगे, 100 रुपये उसका चार्ज होगा।
100 रुपये में जी।
तो गाइस फाइनली जो हमारा खाना यहाँ पे लग चुका है और हम आपको भी दिखाने वाले हैं कि हमारे को खाने में क्या क्या मिला है, क्या क्या यहाँ पे लगा हुआ है। तो एक बार जो है आप सामने आके दिखाइए। ये देखो गाइस, ये है चिकन जो हमने यहाँ पे बनवाया है और काफ़ी जो है ना टेम्पटिंग सा दिख रहा है। इसमें जो है ग्रेवी हमने बहुत कम रखवाया है क्योंकि हमारे को चावल में खाना है, दाल भी है हमारे साथ। तो ये सारा चिकन आप देख लो। और यहाँ पे थाली पे आ जाओ, यहाँ पे देखो आप दाल है बहुत ही अच्छा क्वालिटी का और अच्छा सा गाढ़ा सा दाल भैया यहाँ पे बनाया है। उसके साथ यहाँ पे ये जो है ना, ये जनरली मैंने इनसे रिक्वेस्ट करा है, ये है कद्दू साग और बोदी का सब्जी, भुजिया टाइप का है। तो मैंने मांगा, यहाँ पे सलाद मिला हमारे को। और ये चावल आपका हाफ है, हाफ है ना भैया चावल? ये चावल आपका हाफ है। तो ये अगर मतलब थाली है तो कितने का होगा ये थाली?
ये 20 का है जी।
ये 20 रुपये का मात्र है ना। तो गाइस ये देख लो 20 रुपये में आपको यहाँ पे कितना कुछ मिलना है। अगर आप फुल लोगे तो 40 रुपये लगेगा, चावल की क्वांटिटी बढ़ जाएगी। तो गाइस अभी जो है फटाफट से खाना स्टार्ट करते हैं क्योंकि हम सुबह जो है खाली पेट यहाँ पे आए थे, क्योंकि मेरे को मालूम था यहाँ पे जो है दबा के हम खाने वाले हैं। तो खाना स्टार्ट करते हैं। ग्रेवी कलर देख रहे हो गाइस, ये देखो आपका चिकन। तो गाइस क्या है ना कि टेस्ट जो है इनका जो है बढ़िया है, पूरा घर वाला स्वाद है। जो भी मसाला इसमें पड़ा, लाइक समझो आपका अदरक लहसुन सबका फ्लेवर आ रहा है। और गाइस यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये देखो ग्रेवी, इसमें ना आप कहीं भी प्याज नहीं ढूंढ पाओगे। क्या है कि बहुत अच्छे से पकाया गया है, सारा जो है प्याज लहसुन वगैरह गल चुका है और सारे मसालों का फ्लेवर भी बहुत अच्छे से खुल के आया है। तो आप यहाँ पे आके एक बार जो है ज़रूर ट्राई करना भैया के हाथ का चिकन, या फिर आप ऑर्डर पे भी ला के यहाँ पे बनवा सकते हो। आप चिकन ला के दो, भैया बना देंगे। चिकन मटन या कुछ भी बत्तख वगैरह कुछ भी आप चाहते हो बनवाना, यहाँ पे बनवा सकते हो। बहुत अच्छा।
तो गाइस फाइनली हमने जो यहाँ पे बना हुआ चिकन का जायका लिया, टेस्ट हमारे को पसंद आया, बिल्कुल घर जैसा था। तो गाइस आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि भाई का नया जगह है, नया इसने अपना काम स्टार्ट किया है, तो एक बार यहाँ पे आके जो है इनके हाथ का चिकन ट्राई करो, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो गाइस ये था मेरा आज का वीडियो। I hope video अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो करना क्या, सिंपली वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कल कुछ नया लेके कहीं और पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।